Hello friends, welcome to my channel. मैं हूं Aman Thakur और आज हम करने वाले हैं जनरल इंश्योरेंस का चैप्टर नंबर 25, जो कि है पर्सनल एंड रिटेल इंश्योरेंस। पिछले चैप्टर्स में हमने जनरल इंश्योरेंस के वेरियस कंसेप्ट्स और प्रिंसिपल्स के बारे में जाना। जनरल इंश्योरेंस को अलग-अलग कैटेगरीज में बांटा गया है और इस चैप्टर में जो हम टॉपिक्स करने वाले हैं वो हैं house holders insurance, shopkeepers insurance, motor insurance और पर्सनल एक्सीडेंट इंश्योरेंस। तो हम सबसे पहले बात करेंगे हाउस होल्डर्स इंश्योरेंस पॉलिसी के बारे में। A house holders insurance policy only provides coverage on losses incurred to an insured property from hazards or events named in the policy. The perils covered will be clearly spelled out. Householders insurance policy एक ऐसी पॉलिसी होती है जिसमें कि आप जो एक मकान के अंदर जो सामान है प्लस जो उस मकान का स्ट्रक्चर है आप उसकी इंश्योरेंस करवा सकते हैं। अब ये जो आपका मकान है और उसके अंदर रखा गया जो सामान है उसकी इंश्योरेंस हो रही है, तो जो जो प्रोडक्ट्स जिनकी आपने इंश्योरेंस करवाई है वो सारे के सारे पॉलिसी, अ, जो आप लोगे उसमें लिखे रहेंगे। जिन जिन खतरों से आपके मकान को और उसके सामान को सुरक्षा मिलेगी वो सारे पेरिल्स, हैजर्ड्स सारे आपके पॉलिसी में सारे लिखे जाएंगे। नेक्स्ट हम बात करते हैं house holders insurance covers the structure and its contents against fire, riots, bursting of pipes, earthquakes etcetera. देखिए, अब ये कहना चाह रहे हैं कि जो हाउस होल्डर्स इंश्योरेंस है उसमें आपको जो मकान है उसके स्ट्रक्चर्स पर तो इंश्योरेंस का कवर मिलता ही है, साथ ही साथ जो उस मकान में आपका जो सामान है, जैसे आपका फर्नीचर हो गया या ज्वेलरी हो गई या बुक्स हो गई या फिर बाकी और भी जो आपका सामान है, अगर आप उनकी भी इंश्योरेंस करवाना चाहते हैं तो वो हाउस होल्डर इंश्योरेंस में कवर हो जाती है। क्योंकि देखिए, जो घर के अंदर सामान है उसको ख़तरा रहता है, जैसे कि, अ, फायर से या फिर कोई दंगे हो रहे हैं या फिर कोई पाइपें फट गई या अर्थक्वेक, इस तरह की प्रॉब्लम्स में जो घर का सामान है उसको अगर हम इंश्योरेंस कवर के अंदर लेना चाहते हैं तो हाउस होल्डर इंश्योरेंस के द्वारा आप उसे ले सकते हैं।
Apart from the structure, it covers the contents against burglary, house breaking and theft. अब ये पॉइंट कह रहा है कि स्ट्रक्चर को अगर कोई नुकसान हो रहा है और फिर घर के सामान को नुकसान हो रहा है, वो तो कवर होगा ही होगा। साथ में अगर आप कवरेज चाहते हैं जिसमें कि अगर चोरी हो रही है या घर टूट रहा है, कोई डाका डल गया है घर के सामान पे, तो वो सारी चीज़ें भी इस तरह की इंश्योरेंस में कवर की जा सकती हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे पैकेज और umbrella cover give under a single document a combination of covers. अब ये पॉइंट कह रहा है कि अगर हम कॉम्बिनेशन ऑफ कवर्स चाहते हैं तो ऐसे कवर को पैकेज या फिर अम्ब्रेला कवर कहा जाता है, जिसमें एक ही डॉक्यूमेंट में हमें अलग-अलग प्रकार के कवरेज मिल जाती है। For householders insurance policy, generally there are two methods of fixing the sum insured, market value and reinstatement value. देखिए, अब ये पॉइंट कह रहा है कि अगर हम हाउस होल्डर्स इंश्योरेंस पॉलिसी की बात करते हैं तो इसमें सम इंश्योर्ड को फिक्स करने के दो मेथड्स रहते हैं, जिनमें एक है मार्केट वैल्यू, जिसको कि शॉर्ट फॉर्म में एमवी भी कहा जाता है, और दूसरा है रीइंस्टेटमेंट वैल्यू, जिसे कि आर आई वी भी कहा जाता है। नेक्स्ट हम बात करेंगे शॉपकीपर्स इंश्योरेंस पॉलिसी के बारे में। तो देखिए, shopkeepers insurance usually covers the damage to shop structure and contents due to fire, earthquake, flooding and other type of damages like burglary. तो देखिए, ये पॉइंट कह रहा है कि जो शॉपकीपर इंश्योरेंस कवर है उसमें कवरेज मिलती है किसी दुकान को। अब उस दुकान में क्या-क्या कवर होगा? दुकान का स्ट्रक्चर और जो उसके कंटेंट्स हैं, मतलब जो दुकान में सामान रहता है उसको अगर कोई नुकसान हो गया है, जैसे मान लीजिए आग लग गई है या फिर, अ, अर्थक्वेक आ गया है, भूकंप आ गया है, फ्लडिंग मतलब बाढ़ आ गई है या चोरी हो जाती है, तो ऐसे ऐसे केसेस में जो दुकान को या उसके अंदर रखे गए सामान को जो नुकसान होता है तो शॉपकीपर इंश्योरेंस से उन सभी को कवरेज मिल जाती है। नेक्स्ट पॉइंट कहता है कि shop insurance can also include business interruption protection. अब इस पॉइंट में कहा गया है कि शॉपकीपर इंश्योरेंस में, अब देखिए कि अगर किसी के दुकान के साथ कोई प्रॉब्लम हो गई है, कोई नुकसान हो गया है, अ, कोई भी कारण हो सकता है जो कि हमने ऊपर वाले पॉइंट में किए, तो उसकी वजह से काम नहीं हो पाएगा उतने दिन, तो जो इंटरप्शन हुआ है काम में, जो रुकावट आई है, उससे भी शॉपकीपर इंश्योरेंस जो है प्रोटेक्शन प्रोवाइड करती है।
नेक्स्ट हम बात करेंगे मोटर इंश्योरेंस की। Motor insurance covers the loss of vehicle and damages to them due to accidents and some other reasons. अब देखिए, इस पॉइंट से सिंपली हमें क्लियर हो रहा है कि जो मोटर इंश्योरेंस कवर रहता है वो बेसिकली होता है व्हीकल्स के लिए, और जो भी व्हीकल को लॉस हुआ है वो किसी भी कारण से हो सकता है, जैसे एक्सीडेंट हो गया या कोई और कारण हो गया, तो व्हीकल को जो नुकसान हुआ है मोटर इंश्योरेंस उसे कवर करेगी। नेक्स्ट पॉइंट है पर्सनल एक्सीडेंट के बारे में। तो देखिए, personal accident insurance is a policy that covers medical expenses arising due to an accident. It also gives compensation to policy holder in the case of partial or permanent disability. तो देखिए, पर्सनल एक्सीडेंट इंश्योरेंस पॉलिसी एक ऐसी पॉलिसी है जिसमें अगर पॉलिसी होल्डर का एक्सीडेंट हो जाए तो जो भी मेडिकल का खर्चा होगा वो सारा ये कवर मिलेगा इस पॉलिसी में। प्लस इस कंपनसेशन में क्या है कि अगर एक्सीडेंट की वजह से पॉलिसी होल्डर का पार्शियल या फिर परमानेंट डिसेबिलिटी हो जाती है तो उसमें भी कंपनसेशन मिलने की सुविधा मिलेगी। अब हम बढ़ते हैं इस चैप्टर के क्वेश्चंस की तरफ। So the first question is, in householders insurance, options दी गई हैं हमें हाउस होल्डर इंश्योरेंस के बारे में कुछ, और हमें जानना है कि सही ऑप्शन कौन सी है। फर्स्ट ऑप्शन है gold and silver ornaments are covered. Next है contents of one's shop is covered. Car owned by family are covered. Parcels sent by post are covered during transit. तो देखिए, हाउस होल्डर इंश्योरेंस के बारे में पूछा गया है, नीचे जो ऑप्शंस दी गई है हमने अभी बात की जिनकी, कि कौन सी चीज़ इसमें कवर होगी। तो देखिए, हाउस होल्डर इंश्योरेंस पॉलिसी में गोल्ड और सिल्वर ऑर्नामेंट जो घर में है उनको कवरेज मिल जाएगी। तो इसलिए इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो होगा option number 1। Now the next question is householders insurance covers. अब इस क्वेश्चन में भी हाउस होल्डर इंश्योरेंस कवर की ही बात की गई है और ऑप्शंस में हमें जानना है कि किन, हम्म, चीज़ों को कवरेज मिलेगी। So options are only structure of the home, only contents of the home, और थर्ड ऑप्शन कह रही है both the structure and the contents, और फोर्थ ऑप्शन कह रही है both structure and contents only when insured is not at the home.
तो देखिए जो हाउस होल्डर इंश्योरेंस कवरेज रहती है वो हमने जैसे अभी बात की थी जब हमने इसके बारे में पढ़ा, तो इसमें जो होम का स्ट्रक्चर है उसे भी कवरेज मिलेगी और जो होम में कंटेंट्स हैं जिनकी हमने पॉलिसी करवाई है, जो कि हमारे पॉलिसी में चिन्हित हैं, तो उनको भी कवरेज मिलेगी। तो इसलिए इसका जो राइट आंसर आएगा वो ऑप्शन नंबर थ्री होगा, means both structure and contents. Next question है, in shopkeepers insurance which of the following are not covered. आपको बताना है कि जो शॉपकीपर्स इंश्योरेंस रहती है इनमें से कौन सी चीज़ जो है वो कवर नहीं होगी। तो चलिए ऑप्शंस देखते हैं। सबसे पहले है machinery breakdown, then malicious damage, then business interruption और फोर्थ है wilful destruction of the insured. तो देखिए शॉपकीपर इंश्योरेंस है तो उसमें शॉप के स्ट्रक्चर और शॉप के कंटेंट्स को तो कवरेज मिलेगी ही, प्लस जितने टाइम काम नहीं हो रहा है बिजनेस में जो इंटरप्शन आई है उसको भी कवरेज मिलेगी। पर अगर इच्छापूर्वक डिस्ट्रक्शन की गई है इंश्योर्ड के द्वारा तो उसको कोई कवरेज नहीं मिलेगी। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर आएगा वो होगा option number four, that is wilful destruction by insured. Next question है, in shopkeepers insurance which of the following are usually not covered. आपको बताना है कि शॉपकीपर्स इंश्योरेंस में कौन सी ऐसी चीज़ है जिसको कि कवरेज नहीं मिलती है। So the options are money in till और counter at the business premises, जो कि मनी है जो बिजनेस प्रेमिसेस के काउंटर में है उसको। नेक्स्ट है money in transit from bank to business premises, जब मनी ट्रांसफ़र हो रही है बैंक से बिजनेस प्रेमिसेस में। Money in safe at the business premises, money जो कि बिजनेस प्रेमिसेस के सेफ में पड़ी है, या फिर money carried by customer to business premises, money जो कि कस्टमर बिजनेस प्रेमिसेस या फिर शॉप तक लेकर आ रहा है उसको। तो देखिए इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर आएगा वो होगा ऑप्शन नंबर चार, क्योंकि जो वन टू एंड थ्री तीनों ऑप्शंस में तो कवरेज मिलेगी, पर जो फोर्थ ऑप्शन है जिसमें कि कस्टमर जो मनी लेकर आ रहा है अपने अपनी मनी जो कि शॉप तक लेकर आ रहा है उसको कोई भी कवरेज इसमें नहीं मिलेगी। तो इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन नंबर फोर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है शॉपकीपर इंश्योरेंस कवर्स। अब इसमें भी पूछा गया है कि शॉपकीपर इंश्योरेंस कवर जो है वो किस किस चीज़ को कवर कर रहा है। तो चलिए चेक करते हैं क्या है question. Dishonest act of employees, मतलब आपके जो एम्प्लॉयज़ हैं शॉप के में उन, उन, उनका कोई डिसऑनेस्ट एक्ट है, मतलब उन्होंने कोई चोरी कर ली या कुछ इस तरह का काम किया। नेक्स्ट है डिसऑनेस्ट एक्ट ऑफ इंश्योर्ड, मतलब इंश्योर्ड का ही कोई गलत काम है।
नेक्स्ट है dishonest act of customer, customers ने कोई डिसऑनेस्ट काम किया है। नेक्स्ट है जी आपका dishonest act of money lenders, जो मनी लेंडर हैं यानी कि जो लेनदार हैं उनका कोई डिसऑनेस्ट एक्ट है। तो देखिए शॉप इंश्योरेंस कवर में सिर्फ एम्प्लॉयज़ के द्वारा जो डिसऑनेस्ट एक्ट किया गया है, कोई चोरी की गई है या कोई गड़बड़ ऐसी की गई है, तो उसी को कवरेज मिलेगी। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर वन। नेक्स्ट हम बात करेंगे which of the following is mandatory in insurance as per motor vehicle act 1988। तो इस क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है कि अगर हम मोटर व्हीकल एक्ट 1988 के हिसाब से देखें तो कौन सी ऐसी ऑप्शन है जो नीचे दी गई हैं, उनमें से कौन सी ऐसी ऑप्शन है जो कि मैंडेटरी है, ज़रूरी है। तो ऑप्शंस हैं fire insurance, own damage insurance, third party insurance और फोर्थ ऑप्शन कह रही है ऑल ऑफ अबव। तो देखिए मोटर व्हीकल एक्ट 1988 के हिसाब से थर्ड पार्टी इंश्योरेंस जो है वो मैंडेटरी है, तो इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन नंबर थ्री होगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं personal accident cover is only. तो आपसे पर्सनल एक्सीडेंट इंश्योरेंस की बात की गई है। अब इसमें पूछा गया है कि जो पर्सनल एक्सीडेंट कवर है वो सिर्फ मिलेगा। अब चेक करते हैं क्या ऑप्शंस हैं। वाइल ट्रैवलिंग अब्रॉड, मतलब जब आप अब्रॉड में ट्रैवल कर रहे हैं। वाइल ट्रैवलिंग इन इंडिया, जब आप इंडिया में ट्रैवल कर रहे हैं। For both travelling in India and abroad, जब आप इंडिया और अब्रॉड दोनों में ट्रैवल कर रहे हैं। और फोर्थ ऑप्शन कह रही है while travelling in India and neighbouring countries, जब आप इंडिया और जो इंडिया की आस आसपास पड़ोसी कंट्रीज़ हैं उनमें ट्रैवल करते हो तब आपको एक्सीडेंटल कवर मिलेगा। तो देखिए इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन डी आएगा, क्योंकि पर्सनल एक्सीडेंट कवर जब आप इंडिया और इंडिया की जो नेबरिंग कंट्रीज़ हैं, पड़ोसी देश हैं, वहाँ पर ट्रैवल करते हैं तब आपको इसका कवरेज मिल जाता है। चलिए अब हम नेक्स्ट बात करते हैं who amongst following can take personal accident policy. आपको बताना है कि जो नीचे दी गई ऑप्शंस हैं इनमें से कौन ऐसा होगा जिसे कि पर्सनल एक्सीडेंट पॉलिसी अगर उसने लेनी है तो वो इजीली ले सकता है। तो ऑप्शंस हैं a clerk of the bank, bank का क्लर्क है, a military personnel, a terrorist, an insolvent person. तो देखिए इसमें जो मिलिट्री पर्सनल है उसे पर्सनल एक्सीडेंट कवर नहीं मिलेगा। Then जो टेररिस्ट है उसको तो मतलब ही नहीं बनता, और इनसॉल्वेंट पर्सन मतलब जो दिवालिया हो चुका है व्यक्ति उसे भी नहीं मिलेगा। तो ये पॉलिसी जो है पर्सनल एक्सीडेंट कवर जो है वो एक बैंक क्लर्क को इजीली मिल जाएगा। तो इसका जो राइट आंसर है वो होगा ऑप्शन वन।
नेक्स्ट क्वेश्चन है टीपीए स्टैंड्स फॉर, आपको टीपीए की फुल फॉर्म बतानी है। So options are third party administrator, third people administrator, the provider administrator and third portability arrangement. तो इसका जो राइट आंसर है वो आएगा option number one, that is third party administrator. तो लास्ट में आप लोगों के लिए है बोनस क्वेश्चन, और बोनस क्वेश्चन का जो आंसर है वो आपने पहले तो क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना है, फिर उसका आंसर मुझे आपने कमेंट करके बताना है। तो देखिए क्वेश्चन है, personal accident covers apart from death arising out of accident. Options देखिए और इसका आंसर मुझे जल्दी से बताइए। Thank you and best of luck.